हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Rohini classes में। तो आज हम क्लास टेंथ की पॉलिटिकल साइंस का चैप्टर वन देखने जा रहे हैं, जिसका नाम है सत्ता की साझेदारी। तो देखिए, सत्ता की साझेदारी का मतलब ये है कि सत्ता जो होती है ना, पावर किसी एक के हाथ में ना होकर उसकी साझेदारी होती है। मतलब अलग अलग विभाग के काम जो है अलग अलग लोगों के हाथ में होते हैं। हमने कक्षा नौ में कैसे पढ़ा था कि न्यायपालिका जो होती है वो विधायिका और कार्यपालिका से स्वतंत्र होती है, कार्यपालिका जो है वो न्यायपालिका से स्वतंत्र होती है है ना। तो सबकी जो है अलग अलग पावर होती हैं। और इस चैप्टर में हम दो देशों का कंपैरेटिवली स्टडी करेंगे, एक है बेल्जियम और एक श्रीलंका। इसमें हम ये देखेंगे कि बेल्जियम और श्रीलंका जो है जातीय विभेदता को किस प्रकार निपटारा करते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर ना किया हो तो, वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम थोड़ा सा परिचय भी देख लेते हैं। इस अध्याय के साथ हम लोकतंत्र की उस यात्रा को आगे बढ़ाएंगे जो हम पिछले साल शुरू किए थे, यानी कि कक्षा नौ में। तो कक्षा नौ की बुक हमने कंप्लीट कर ली है। हमने उसमें देखा था कि लोकतांत्रिक व्यवस्था में सारी ताकत किसी एक अंग तक सीमित नहीं होती। विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के बीच पूरी समझ के साथ सत्ता विकेंद्रित कर देना लोकतंत्र के कामकाज के लिए बहुत ज़रूरी है। तो देखिए, पहले जो है तीन अध्यायों में हम सत्ता के बंटवारे पर सोच विचार कर आगे बढ़ाएंगे और अब हम बेल्जियम और श्रीलंका की दो कथाओं के साथ शुरुआत करते हैं। और ये दोनों घटनाएं बताती हैं कि विभिन्न लोकतांत्रिक शासन पद्धतियां सत्ता के बंटवारे की मांग से किस तरीके से जो है वो निपटती हैं, है ना, और जो किसकी एकता को प्रभावित करती हैं। तो ये घटनाएं जो है समझने के लिए कुछ मदद मिलेगी। आखिर लोकतंत्र में सत्ता के बंटवारे की ज़रूरत होती क्यों है, ये भी तो हमें जानना ज़रूरी है ना। तो हम इन दो देशों के माध्यम से जानेंगे कि सत्ता का बंटवारा क्यों ज़रूरी है। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, बेल्जियम और श्रीलंका। बेल्जियम जो है एक यूरोप का एक छोटा सा देश है। क्षेत्रफल में मान लीजिए कि हमारे हरियाणा राज्य से भी छोटा, और इसकी सीमाएं जो है ना वो फ्रांस, नीदरलैंड, जर्मनी और लग्जमबर्ग से लगती हैं। और इसकी आबादी जो है एक करोड़ से थोड़ी अधिक है, यानी कि हरियाणा की आबादी के करीब आधी। और इस छोटे से देश में आप समझ लीजिए कि समाज की जातीय बुनावट बहुत जटिल है, जातियों में विभेदता बहुत ज़्यादा है। और इसकी कुल आबादी का उनसठ प्रतिशत हिस्सा जो है फ्लेमिश इलाके में रहता है और डच बोलता है, और चालीस फीसदी लोग बेलोनिया क्षेत्र में रहते हैं और फ्रेंच बोलते हैं, और शेष एक फीसदी लोग जो है वो जर्मन बोलते हैं। तो राजधानी जो है ब्रुसेल्स के अस्सी फीसदी लोग फ्रेंच बोलते हैं और बीस फीसदी लोग डच भाषा बोलते हैं। अब ये देख लीजिए कि जो अल्पसंख्यक है, यानी कि कम जो है भाषी वाले लोग हैं, फ्रेंच भाषी लोगों की तुलना के रूप में जो है ज़्यादा समृद्ध और ताकतवर हैं।
तो बहुत बाद में जाकर आर्थिक विकास और शिक्षा के लाभ पाने के लिए डच भाषी लोगों को स्थिति से नाराज़गी थी। देखिए, इसके चलते क्या हुआ कि 1950 से ना 1960 के दशक में फ्रेंच और डच बोलने वाले समूहों के बीच तनाव बढ़ने लग गया। अब देखिए, इन दोनों का जो सबसे टकराव का सबसे तीखा रूप ना ब्रुसेल में दिखा। तो यह एक विशेष तरीके की समस्या थी। अब देखिए, डच बोलने वाले लोगों की संख्या के हिसाब से अपेक्षाकृत ज़्यादा थे, लेकिन धन और समृद्धि के मामले में तो ये कमज़ोर और अल्पमत में थे ना। अब आइए देखें इनकी स्थिति की तुलना देखते हैं एक और देश से करें। अब देखिए, श्रीलंका की बात करते हैं। श्रीलंका आप सभी जानते हैं कि एक द्वीपीय देश है, भारत से जस्ट थोड़ा सा नीचे है, दक्षिणी तट में, तमिलनाडु के दक्षिणी तट में है ना, कुछ किलोमीटर दूरी पर स्थित है और इसकी आबादी करीब दो करोड़ है, यानी कि हरियाणा के बराबर। तो दक्षिण एशिया के अन्य देशों की तरह श्रीलंका की आबादी में भी कई जातीय समूह के लोग रहते हैं। अब सबसे प्रमुख जो है सामाजिक समूह सिंहलियों का है, जिनकी आबादी कुल जनसंख्या का चौहत्तर फीसदी है। फिर आता है तमिलों का नंबर, इनकी कुल जनसंख्या आबादी जो है अठारह फीसदी है। तो तमिलों में भी दो समूह हैं, है ना, एक तो श्रीलंकाई मूल हैं और एक हिंदुस्तानी तमिल, जो औपनिवेशिक शासनकाल में बागानों में काम करने के लिए भारत से लाए गए लोगों की संतान हैं। अब औपनिवेशिक शासनकाल का आप सभी जानते हैं मतलब, है ना, अंग्रेजों के शासनकाल में बागानों में काम करने के लिए भारत से लाए गए, यानी कि भारत से श्रीलंका लाए गए लोगों की संतान है, ठीक है। तो मौजूदा श्रीलंका में नक्शे के ऊपर गौर करें तो आप पाएंगे कि तमिल जो है मुख्य रूप से उत्तर और पूर्वी प्रांतों में जो है आबाद है, है ना, और अधिकतर सिंहली भाषा के लोग बौद्ध हैं, जबकि तमिल भाषी लोग जो है कुछ हिंदू हैं और कुछ मुसलमान। तो श्रीलंका की आबादी में ना ईसाई लोगों का हिस्सा सात फीसदी है और वे सिंहली और तमिल दोनों भाषाएं बोलते हैं। अब देखिए, अब स्थिति क्या होती है। अब जरा सोचिए आप कि बेल्जियम में जो है डच भाषी लोग अपनी बड़ी संख्या के बल पर फ्रेंच भाषी और जर्मन भाषी लोगों पर अपनी इच्छाएं थोप सकते हैं, तो इससे उनके बीच लड़ाई तो बढ़ सकती है ना, जाहिर सी बात है। आप ये मान के चलिए कि जैसे हमारा भारत जो है वो हिंदू बहुल राज्य है, आप सभी जानते हैं कि हिंदुओं की संख्या ज़्यादा है, लेकिन हमारे देश में अगर आप मान लीजिए कि हिंदू लोग सिख, ईसाई या फिर इस्लाम को जो है अगर जो है अपनी इच्छाएं थोपने का प्रयास करेंगे तो क्या होगा, जाहिर सी बात है इससे द्वेष पैदा होगा और टकराव पैदा होगा और इससे जो है उनके बीच लड़ाइयाँ भी बढ़ जाएंगी। तो ये संभव है कि देश जो है बट जाता और ब्रुसेल पर दोनों पक्ष जो है अपना दावा ठोकते। अब यही बात करेंगे देखिए श्रीलंका, तो श्रीलंका में सिंगली आबादी का बहुमत ज़्यादा है, हाँ, और वो लोग जो है मुल्क में अपनी मनमानी चला सकते थे। अब आइए हम देखें कि असल में जो है दोनों देशों में क्या-क्या हुआ, किस समझदारी से इन जो है देशों ने कार्य किया।
अब देखिए, श्रीलंका में बहुसंख्यवाद, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 1948 में श्रीलंका जो है वो स्वतंत्र हुआ, उन्नीस सौ सैंतालीस हमारा देश स्वतंत्र हुआ और 48 में श्रीलंका। तो सिंहली समुदाय जो थे ना, इनके नेताओं ने जो है अपनी बहुसंख्या के बल पे शासन का जो है प्रभुत्व जमाना चाहा और इसी वजह से जो है लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित सरकार ने सिंहली समुदाय की प्रभुता कायम करने के लिए अपनी बहुसंख्यक परस्ती के जो है तहत कई कदम उठाए, यानी कि सिंहलियों के लिए कई कानून बनाए क्योंकि वो बहुसंख्यक थे। तो 1956 में एक कानून बनाया गया जिसके तहत तमिल को दरकिनार किया गया, मतलब उनकी इच्छाओं को दरकिनार करते हुए सिंहली को एकमात्र राजभाषा घोषित कर दिया। अब ये मान लीजिए, अब थोड़ा सा हम अपने इंडिया के बारे में भी बात कर लेते हैं। अब आप मान लीजिए कि हिंदू बहुल राज्य है हमारे यहाँ। अब आप मान लीजिए कि हिंदी को अगर राजभाषा घोषित कर दिया जाए तो क्या होगा? साउथ के लोग तो जो है वो प्रभावित होंगे, है ना? और उधर पूर्वोत्तर राज्य में, क्योंकि हिंदी भाषी राज्य तो सिर्फ उत्तर उत्तर भारत में है ना, तो क्या होगा, इससे उनमें द्वेष पैदा होगा। तो विश्वविद्यालय और सरकारी नौकरियों में भी सिंहलियों को प्राथमिकता देने की नीति अपनाई चली। तो ये सब चीज़ें आप सुन रहे होंगे तो आपको लग रहा होगा कि ये जो है इससे द्वेष पैदा होएगा ही। और ये देखिए बनती जा रही है गृह युद्ध की स्थिति, अभी देखती देखते रहिए आप, है ना। तो नए संविधान में ये प्रावधान भी किया गया कि सरकार जो है बौद्ध मत को संरक्षण और बढ़ावा देगी। क्यों? क्योंकि ये सिंहली लोग जो थे ना, ये बौद्ध मत को मानने वाले थे और इसीलिए सरकार ने ये, ये किया प्रावधान कि बौद्ध मत को संरक्षण और बढ़ावा देगी। अब देखिए आगे, एक एक करके आए इन सरकारी फैसलों ने श्रीलंकाई तमिलों की नाराजगी और शासन को लेकर उनके जो बेगानेपन को बढ़ाया और उन्हें लगा कि बौद्ध धर्मावलंबी जो है सिंहलियों के नेतृत्व वाली सारी राजनीतिक पार्टियां उनकी भाषा और संस्कृति को लेकर असंवेदनशील है। मतलब हमारे जो है तमिल तमिल लोग को ये लग रहा था कि उनकी भाषा और संस्कृति के बारे में जो है बिल्कुल सरकार सोच ही नहीं रही है, असंवेदनशील है। तो उन्हें लगा कि संविधान और सरकार की नीतियाँ उन्हें समान अधिकार नहीं दे रही हैं और समान राजनीति से वंचित भी कर रही हैं। नौकरियों और फायदे के अन्य कामों में उनके साथ भेदभाव हो रहा है, उनके हितों की अनदेखी की जा रही है। परिणाम क्या हुआ? तमिल और जो है सिंहली के समुदायों के मध्य जो है वो संबंध बिगड़ते चले गए। अब ये देखिए, देख पा रहे होंगे, ये देखिए जो है सिंहली श्रीलंकाई तमिल, ये जो पूरा पीला एरिया दिख रहा होगा आपको, यहाँ पे निवास करते हैं श्रीलंकाई सिंहली, ठीक है। अब भारतवंशी तमिल देखिए, ये इधर उत्तरी राज्य में ज़्यादा है, ठीक है। और ये मुसलमान हैं, ये बीच में मुस्लिम मुस्लिम भी हैं, ठीक।
देखिए थोड़ा सा बात कर लेते हैं बहुसंख्यवाद। अच्छा देखिए, ऐसी मान्यता है ना कि अगर कोई समुदाय जो है बहुसंख्यक है, यानी कि जिस समुदाय की संख्या सबसे ज़्यादा है उस देश में, तो वह अपने मनचाहे ढंग से देश पर शासन कर सकता है। ये मतलब होता है बहुसंख्यवाद का। मैं बहुसंख्यवाद को बढ़ावा नहीं दे रही हूँ, मैं इसका मतलब बता रही हूँ, ठीक है। मैं बिल्कुल भी ये बढ़ावा नहीं देती हूँ और मैं अपने देश के साथ हूँ, क्योंकि हमारा देश जो है वो धर्मनिरपेक्ष राज्य है। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है कि किसी भी धर्म को बढ़ावा ना देकर सभी धर्म को समान रूप से मानना। अब हम बात कर रहे हैं श्रीलंका की, तो चलिए आगे देखते हैं। अब देखिए आगे क्या स्थिति हुई, श्रीलंकाई तमिलों ने क्या किया। तो देखिए श्रीलंकाई तमिलों ने जो है ना वो अपनी राजनीतिक पार्टियाँ बनाई और तमिल को जो है राजभाषा बनाने, क्षेत्रीय स्वायत्तता हासिल करने के लिए शिक्षा और रोजगार में समान अवसरों की मांग को लेकर संघर्ष किया। लेकिन क्या हुआ, तमिलों की आबादी तो इतनी थी नहीं, तो तमिलों की आबादी वाले इलाके में जो है स्वायत्तता में उनकी मांगों को लगातार नकारा गया, मतलब नहीं माना गया। तो 1980 के दशक में ना उत्तर पूर्वी श्रीलंका में स्वतंत्र तमिल इलम सरकार बनाने की मांग को लेकर अनेक राजनीतिक संगठन बने। राजनीति बिल्कुल गर्मा गई थी इन दोनों समुदायों को लेके, है ना। और दो समुदायों के बीच जो है पारस्परिक अविश्वास बढ़े और बड़े टकराव का रूप ले लिया, और ये टकराव जो है गृह युद्ध में परिणत हो गया। अच्छा, गृह युद्ध क्या होता है? गृह युद्ध जो होता है अपने ही देश में, अपने ही देश में अगर दो कास्ट के बीच या फिर दो समुदाय के बीच अगर जो है टकराव की स्थिति उत्पन्न होती है तो क्या होता है, वो जो है एक गृह युद्ध का परिणाम ले लेती है। गृह युद्ध मतलब अपने देश में ही अलग-अलग समुदाय या फिर अलग-अलग संस्कृति के लोगों के बीच टकराव की स्थिति। तो देखिए इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, देखिए कुछ भी होता है, टकराव हो, चाहे गृह युद्ध हो, चाहे आप मान लीजिए कि देश लेवल का युद्ध या फिर इंटरनेशनल लेवल का युद्ध, क्या होता है इससे बहुत सारे लोग मारे जाते हैं, जान माल की हानि होती ही होती है। तो देखिए यहाँ भी यही चीज़ हुआ, परिणाम स्वरूप ये हुआ कि दोनों पक्षों में हजारों लोग मारे जा चुके हैं, अनेक परिवार अपने मुल्क से भागकर शरणार्थी बन गए हैं, है ना। और इससे भी कई गुना ज़्यादा लोगों की रोजी रोटी जो है वो चौपट हो गई। अब देखिए हमारे क्षेत्र के देशों में जो है आर्थिक विकास, शिक्षा और स्वास्थ्य के मामलों में श्रीलंकाई रिकॉर्ड सबसे अच्छा है। अच्छा, आप देखते भी होंगे कि वहाँ पर जो है एजुकेशन लेवल बहुत अच्छा है, मतलब वेल एजुकेटेड लोग निवास करते हैं, पर वहाँ के गृह युद्ध से मुल्क के सामाजिक, सांस्कृतिक और आर्थिक जीवन में काफ़ी परेशानियाँ पैदा हुई और ये गृह युद्ध जाके समाप्त हुआ 2009 में। तो सरकार बिल्कुल निपटारा नहीं कर पाई, है ना। और अब देखिए बेल्जियम की समझदारी, बेल्जियम ने क्या समझदारी दिखाई है, इसके, इसको भी हम देखते हैं।
तो देखिए, बेल्जियम के नेताओं ने ना श्रीलंका से अलग रास्ता अपनाने का फैसला लिया। बहुत अच्छी नीति है इनकी, आप देखते रहिए। तो उन्होंने क्या किया कि क्षेत्रीय अंतरों और सांस्कृतिक विविधता को स्वीकार किया। वे बिल्कुल अच्छी तरीके से जानते थे कि क्षेत्रों में जो है संस्कृति भी भिन्न भिन्न होगी। तो उन्होंने जो है 1970 से और जो है उन्नीस सौ तिरानवे के बीच उन्होंने अपने संविधान में चार संशोधन किए और सिर्फ इस बात के लिए किए कि देश में रहने वाले किसी भी आदमी को बेगानेपन का एहसास ना हो। जिस तरह जो है आप देख रहे होंगे कि तमिलनाडु की सरकार क्या कर रही थी कि वो जो है सिंहलियों के लिए ही कानून बना रही थी, बौद्ध को संरक्षण दे रही थी, लेकिन यहाँ मामला अलग है। यहाँ पे संविधान संशोधन हुए ताकि किसी भी आदमी को बेगानेपन का एहसास ना हो, सभी मिलजुल कर रहें। और उनके जो है इसके लिए जो व्यवस्था की ना, बहुत कल्पनाशील है, कोई और देश ऐसा नहीं कर पाया। तो जो ये बेल्जियम का मॉडल है ना, वो बहुत बातें ले देकर गया। अब देखिए, हम बातों को देखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, आप देखना। देखिए, संविधान में इस बात का स्पष्ट प्रावधान है कि केंद्रीय सरकार में डच और फ्रेंच भाषी मंत्रियों की संख्या समान रहेगी, ठीक है, समान रहेगी। और कुछ विशेष कानून तब भी बन सकते हैं जब दोनों भाषाई समूह में सांसदों का बहुमत जो है उनके पक्ष में हो। तो इस प्रकार जो है एक समुदाय के लोग एक तरफा फैसला नहीं कर सकते। बहुत अच्छी बात कही है ना। दूसरी चीज़ देखिए, केंद्र सरकार जो है अनेक शक्तियाँ देश के दो इलाकों में क्षेत्रीय सरकारों को सुपुर्द कर दी है, यानी राज्य सरकारें केंद्रीय सरकार के अधीन नहीं हैं। राज्य सरकार की शक्तियाँ अलग हैं, केंद्र सरकार की शक्तियाँ अलग हैं। आगे देखिए, तो देखिए ब्रुसेल्स की बात की थी ना हमने, तो ब्रुसेल्स में जो है अलग सरकार है और इनमें दोनों समुदाय जो है समान रूप से प्रतिनिधि है। तो फ्रेंच भाषी लोगों ने ब्रुसेल में अपने समान प्रतिनिधित्व के इस प्रस्ताव को स्वीकार किया। क्यों? क्योंकि डच भाषी लोगों ने केंद्रीय सरकार में बराबरी का प्रतिनिधित्व स्वीकार किया था। बहुत अच्छी नीति अपनाई कि मतलब सभी कास्ट को जो है एक समान रूप से लेके चल के, है ना, और जो है नीतियाँ बनाई, यानी कि जिस राज्य में जिस बहुल क्षेत्र में जो है जिस राज्य में जो क्षेत्रीय समुदाय ज़्यादा रहेंगे तो उस उस राज्य की शक्तियाँ अलग होंगी, केंद्र की शक्तियाँ अलग होंगी। अगली नीति क्या बनी कि देखिए केंद्रीय और राज्य सरकार के अलावा ना यहाँ पे तीसरे स्तर की भी सरकार काम करती है, यानी कि सामुदायिक सरकार। अब देखिए इनका चुनाव कैसे होता है, तो ये सरकार का चुनाव ना एक ही भाषा बोलने वाले लोग करते हैं। ये बहुत अच्छी चीज़ है कि डच वाले जो है डच है ना, फ्रेंच वाले फ्रेंच और जर्मन वाले जर्मन बोलने वाले समुदाय के लोग चाहे वे जहाँ भी रहते हो, तो इस सामुदायिक सरकार को चुनते हैं। और इस सरकार को जो है संस्कृति, शिक्षा और भाषा जैसे मसलों पर फैसले लेने के अधिकार हैं।
अब देखिए, आपको बेल्जियम बेल्जियम का मॉडल है ना, थोड़ा सा टफ लग सकता है, निश्चित रूप से टफ है ये, लेकिन ये एक मिसाल भी है खुद बेल्जियम में रहने वालों के लिए भी, है ना। ये व्यवस्था बेहद सफल रही, जाहिर सी बात है सफल होनी ही है। जब किसी भी आप ये देख लीजिए कि डच हो गए, है ना, फ्रेंच हो गए, तो किसी भी कास्ट को न दबा के सब कास्ट को एक साथ ले चलना, तो ये तो जाहिर सी बात है ये मॉडल सफल होना ही होना है। और गृह युद्ध की स्थिति तो बिल्कुल बनेगी ही नहीं, जब किसी कास्ट में मतभेद नहीं है, किसी को नीचा नहीं दिखाया जा रहा है, तो जाहिर सी बात है कि गृह युद्ध की स्थिति कहाँ बनेगी। तो उसकी स्थिति पे जो है आशंकाओं पर विराम लग गया, वरना तो गृह युद्ध की स्थिति तो बेल्जियम में भी हो जाती, भाषाओं के आधार पर दो टुकड़ों में बट गया होता, लेकिन सरकार ने ये चीज़ें संभाल ली। तो जब अनेक यूरोपीय देशों ने साथ मिलकर यूरोपीय संघ बनाने का फैसला लिया ना, तो ब्रुसेल को उसका मुख्यालय बनाया गया। अब देखिए, अब दोनों का कंपैरेटिव देखिए, देखिए बेल्जियम और श्रीलंका, इन कथाओं से हमें क्या शिक्षा मिलती है। देखिए दोनों ही देश लोकतांत्रिक देश हैं, फिर भी सत्ता की साझेदारी के सवाल को जो है उन्होंने अलग-अलग ढंग से निपटाने की कोशिश की। अब बेल्जियम के नेताओं को लगा कि विभिन्न समुदाय और क्षेत्रों में भावनाओं का आदर करने पर ही देश की एकता संभव है, और इस एहसास के चलते दोनों जो है सत्ता की साझेदारी पर सहमत हो गए। लेकिन श्रीलंका में क्या हुआ, इसका ठीक उल्टा रास्ता अपनाया गया और इसी जो इसीलिए जो है वहाँ पे गृह युद्ध छिड़ गया। तो इससे ये पता चलता है कि अगर बहुसंख्यक समुदाय दूसरे पर प्रभुत्व कायम करने और सत्ता में उनको हिस्सेदार ना बनाने का फैसला करता है, तो इससे देश में एकता जो है वो संकट पड़ जाती है। तो जाहिर सी बात है, जब आप एक कास्ट को बढ़ावा दोगे, उनके लिए नीतियाँ बनाओगे, पॉलिसीज़ लाओगे, तो जाहिर सी बात है ना कि जो दूसरा कास्ट है, जो थोड़ा सा कम है, अल्पसंख्यक है, तो उनके अंदर मतभेद पैदा होंगे ही होंगे, जाहिर सी बात है, और एकता पे संकट पड़ेगा ही, ये तो जेन्युइन चीज़ है। अब देखिए, अब बात करते हैं कि सत्ता की साझेदारी जरूरी क्यों है। तो देखिए, इस प्रकार जो है सत्ता के बंटवारे के पक्ष में दो तरीके के तर्क तर्क दिए जाते हैं। देखिए, सबसे पहला तर्क ये है कि सत्ता का बंटवारा ठीक है, क्यों? क्योंकि इससे विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच जो है वो टकराव की स्थिति नहीं होता। अच्छा, आप एग्जाम्पल मान के चलिए कि अगर जो है पार्लियामेंट, अब अगर मान लीजिए आपकी जो है पार्लियामेंट के पास एक एकमात्र पार्लियामेंट के पास शक्ति रहे, है ना, तो उससे क्या स्थिति उत्पन्न होगी? तानाशाह बन जाएगी पार्लियामेंट, है ना। क्या होगा? न्यायपालिका के पास कोई शक्ति नहीं, विधायिका के पास कोई शक्ति नहीं, सारी शक्ति पार्लियामेंट के पास होगी, तो क्या होगी? टकराव की स्थिति तो पैदा होएगी ही होएगी ना। तो इससे जो है सामाजिक टकराव आगे बढ़कर अक्सर हिंसा और राजनीतिक अस्थिरता का ही रूप ले लेता है, और इसीलिए जो है सत्ता का हिस्सा दे देना राजनीतिक व्यवस्था के स्थायित्व के लिए अच्छा है। देखिए, जैसे हमारे देश में भी, भारत देश में क्या है, न्यायपालिका की शक्ति अलग, कार्यपालिका की शक्ति अलग, विधायिका की शक्ति अलग, तो इससे अलग-अलग कार्य कर, करते रहेंगे वो लोग, अपनी अपनी जिम्मेदारियां निभाते रहें, तो इससे क्या होगा, द्वेष भी नहीं पैदा होगा।
तो बहुसंख्यक समुदाय की इच्छा को बाकी सभी पर थोपना तात्कालिक तौर पर लाभकारी लग सकता है, पर आगे चलकर ये देश की अखंडता और एकता को नष्ट करता है है ना, ध्यान रखेंगे। तो देखिए, बहुसंख्यकों का जो आतंक है ना, सिर्फ अल्पसंख्यकों के लिए ही परेशानी नहीं पैदा करता, अक्सर ये बहुसंख्यकों के लिए भी पर, जो है बर्बादी का कारण बन जाता है। अब देख लीजिए, सत्ता का बंटवारा जो है लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए ठीक है, और इसके पक्ष में एक और बात कही जा सकती है, यह बात कही ज़्यादा गहरी है। अब देखिए, सत्ता की साझेदारी दरअसल लोकतंत्र की आत्मा है। जाहिर सी बात है, लोकतंत्र की आत्मा जो है साक्षात सत्ता की साझेदारी है, क्योंकि देख लीजिए, आप मान लीजिए कि अगर कार्यपालिका किसी के भी, हमने ये मूल अधिकार में देखा था कि अगर कार्यपालिका जो है हमारे मूल अधिकार पे अगर कुछ भी करती है तो क्या हम न्यायपालिका जा सकते हैं, लेकिन अगर न्यायपालिका भी कार्यपालिका के अनुसार कार्य करने लग जाएगी तो फिर क्या होगा, फिर तो हो चुका बंटाधार, जनता में आक्रोश पैदा होगा। और इसीलिए जो है वो सत्ता की साझेदारी को लोकतंत्र की आत्मा कहा गया है। मतलब लोकतंत्र का मतलब ही होता है लोगों का शासन, यानी कि लोग इस शासन व्यवस्था के अंतर्गत हो, उनके बीच सत्ता को बांटा जाए और लोग जो है इसी ढर्रे में रहें। और इसीलिए जो वैध सरकार वही है जो अपनी भागीदारी के माध्यम से ही सभी समूहों की शासन व्यवस्था से जुड़ती है। अब देखिए, अब इन दो तर्कों में से एक को हम युक्तिपरक और दूसरे को नैतिक तर्क कह सकते हैं। देखिए, युक्तिपरक या फिर समझदारी का तर्क लाभकर परिणामों पर जोर दे सकता है, और जबकि नैतिक तर्क जो है सत्ता के बंटवारे में अंतर्भूत महत्व को बताता है। अब देखिए, युक्तिपरक का मतलब क्या होता है ये भी देख लीजिए, है ना। तो लाभ हानि का सावधानी पूर्वक हिसाब लगाकर लिया गया फैसला, तो पूरी तरह से जो है नैतिकता पे आधारित फैसला अक्सर इसके उलट होता है, ध्यान रखेंगे। अब देखिए, यहाँ पे एक बॉक्स में चीज़ लिखी है, बहुत अच्छी चीज़ है, देखते हैं। एनिते बेल्जियम जो है उत्तरी इलाके में एक डच माध्यम के स्कूल में पढ़ती है और फ्रेंच बोलने वाले उसके अनेक स्कूली साथी चाहते हैं कि पढ़ाई फ्रेंच में ही हो। सेल्वी श्रीलंका की राजधानी कोलंबो के एक स्कूल में पढ़ती है और वह और उसके साथी जो है दोस्त तमिल भाषी हैं और उनके माता-पिता पढ़ाई का माध्यम तमिल ही रखना चाहते हैं। अब आप ये बताइए कि कौन सी सरकार एनीते और सेल्वी के माता-पिता की इच्छा पूरी कर सकती है? तो नो डाउट तब जो है श्रीलंका की सरकार ही करेगी, क्योंकि श्रीलंका की सरकार जो है सिर्फ सिंहली यानी कि जो है तो श्रीलंका की सरकार जो है केवल एक समुदाय को जो है बढ़ावा देती है, तो वहाँ पे ये करवाना पॉसिबल है, लेकिन जो है फ्रेंच में नहीं।
अब आइए बात करते हैं सत्ता की साझेदारी के रूप। देखिए, राजनीतिक सत्ता का बंटवारा नहीं किया जा सकता और इसी धारणा के विरुद्ध सत्ता की साझेदारी का विचार सामने आया। अब देखिए, लंबे समय से जो है यही मान्यता चली आ रही है कि सरकार की सारी शक्तियाँ एक व्यक्ति या किसी खास स्थान पर रहने वाले व्यक्ति समूह के हाथ में रहनी चाहिए। लेकिन अगर फैसले लेने की शक्ति बिखर गई तो तुरंत फैसला लेना होगा, उन्हें लागू करना भी संभव नहीं होगा। लेकिन अगर लोकतंत्र का एक बुनियादी सिद्धांत है ना कि जनता ही सारी राजनीतिक शक्ति का स्रोत है, तो इसमें जो है लोग स्वशासन की संस्थाओं के माध्यम से अपना शासन चलाते हैं। अच्छे लोकतंत्र शासन में समाज के विभिन्न समूह और विचारों को उचित सम्मान दिया जाता है और सार्वजनिक नीतियां तय करने में सबकी बातें शामिल होती हैं। कुल मिला के ये कहा जा रहा है कि सत्ता की साझेदारी जो होती है लोकतंत्र की आत्मा है। लोकतंत्र में ये बहुत ज़रूरी है कि सत्ता की साझेदारी की जाए, है ना। आगे देखिए, तो इसीलिए जो है उसी लोकतंत्र शासन को अच्छा माना जाएगा जहां ज़्यादा से ज़्यादा नागरिकों को राजनीतिक सत्ता की हिस्सेदारी बनाया जाए। अब जैसे देखिए, जनता जो है वो सरकार चुनती है, तो सीधे सीधे जनता का ही तो शासन हुआ ना कि जनता जो है अपने दिमाग से, अपने स्वभाव से जो है यूज़ करके सरकार चुन रही है और सरकार जो है जनता की नीतियों को पॉलिसीज़ जो है जनता के लिए पॉलिसीज़ ला रही है, है ना, जनता को प्रभावित कर रही है अपनी पॉलिसीज़ की वजह से। तो क्या होता है कि जो सरकार जो प्रभाव जनता के ऊपर छोड़ती है और प्रत्येक पाँच वर्ष में जनता उसी का परिणाम देती है, तो ये तो होना ही होना चाहिए लोकतांत्रिक शासन में। तो देखिए, आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सत्ता की साझेदारी के अनूप अनेक रूप हो सकते हैं, है ना। इसके प्रचलित उदाहरण आइए हम देखें तो सबसे पहला उदाहरण है कि शासन के विभिन्न अंग जैसे विधायिका हो गई, कार्यपालिका हो गई, न्यायपालिका हो गई, इनके बीच सत्ता का बंटवारा होता है। यानी कि देखिए, संविधान में संशोधन का अधिकार कार्यपालिका के पास, न्यायपालिका उसकी जांच करती है, न्यायिक समीक्षा करती है, है ना। तो इन इन लोगों के बीच राज्य की शक्तियाँ अलग हैं, तो इन इन तीनों शक्तियों के बीच शक्तियों का बंटवारा अलग अलग है, हैं, सत्ता की साझेदारी जो है अलग अलग है। तो इसे हम सत्ता का क्षैतिज वितरण कहेंगे। क्यों? क्योंकि इसमें जो है सरकार के विभिन्न अंग एक ही स्तर पर रहकर अपनी अपनी शक्ति का उपयोग करते हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। और ऐसे बंटवारे से ना ये सुनिश्चित हो जाता है कि कोई भी एक अंग सत्ता का असीमित उपयोग नहीं कर सकता। अब आपने हिटलर के बारे में तो पढ़ा ही होगा कि सारी शक्तियाँ हिटलर के पास हो गई थी, तो वो क्या बन गया था, तानाशाह, लोगों के ऊपर बर्बर अत्याचार करने लग गया, है ना। तो इसीलिए जो है किसी एक के पास शक्ति होना लाजमी नहीं है।
तो हर अंग दूसरे पर अंकुश रखता है, यानी कि अगर गवर्नमेंट कोई गलत पॉलिसीज़ ला रही है जिससे जनता के मूल अधिकारों या संरक्षण अधिकारों का हनन हो रहा है तो क्या होता है, सुप्रीम कोर्ट उस पर लगाम लगाम कस सकती है, है ना। और इससे विभिन्न संस्थाओं के बीच सत्ता का संतुलन बना रहता है। तो लोकतांत्रिक संस्थाओं के बारे में हमने जो है नौवीं कक्षा में पढ़ पढ़ चुके हैं हम कि हमारे देश में कार्यपालिका की सत्ता का उपयोग करती करना ज़रूरी है, है ना। यह संसद के अधीन कार्य करती है, न्यायपालिका की नियुक्ति कार्यपालिका करती है, पर न्यायपालिका ही कार्यपालिका पर और विधायिका द्वारा बनाए गए कानून पर अंकुश लगाती है। अगर उनके बनाए गए कानून पे कानून पर थोड़ा भी अगर जनता को प्रभावित करते हैं या फिर जो है कोई भी प्रभावित करने वाली चीज़ें होती हैं तो ये कानूनों की न्यायिक समीक्षा कौन करता है, ये करती है न्यायपालिका। तो इस व्यवस्था को क्या कहते हैं, नियंत्रण और संतुलन की व्यवस्था। दूसरी चीज़ देखते हैं कि सरकार और बीच के विभिन्न स्तरों में सत्ता का बंटवारा हो सकता है। जैसे पूरे देश के लिए एक सामान्य सरकार हो और फिर प्रांत और क्षेत्रीय स्तर पर अलग-अलग सरकार रहे, है ना। तो पूरे देश के लिए बनने वाली ऐसी सामान्य सरकार को अक्सर संघ या केंद्र सरकार कहते हैं। तो प्रांतीय और क्षेत्रीय स्तर की सरकारें जो होती है ना, वो हर जगह पर अलग-अलग नामों से इन्हें पुकारा जाता है। तो भारत में जो है हम इन्हें राज्य सरकार कहते हैं। ध्यान रखेंगे, राज्य सरकार क्या होती है, विधायिका होती है। और हर देश में ऐसा नहीं होता, कई देश में जो है वो प्रांतीय या फिर क्षेत्रीय सरकारें नहीं हैं, लेकिन हमारी तरह जिन देशों में ऐसी व्यवस्था है वहाँ के संविधान से स्पष्ट हो जाता है, उल्लेख है कि केंद्र और राज्य सरकारों के बीच सत्ता का बंटवारा किस तरह होगा। तो देखिए बेल्जियम में जो है ना, तो ये काम हुआ है, पर श्रीलंका में नहीं हुआ है। जाहिर सी बात है, दिख रहा होगा आपने बेल्जियम और श्रीलंका को अच्छी तरीके से देख लिया है ना, कि किस तरीके से जो है श्रीलंका में सिंहली को ज़्यादा प्रायोर मान के तमिल को बिल्कुल नीचे गिराया गया। तो राज्य सरकारों से नीचे के स्तर की सरकारों के लिए भी ऐसी ही व्यवस्था हो सकती है। तो नगर पालिका और पंचायतें जो होती है ना, ऐसी ही इकाइयाँ हैं। उच्चतर और निम्नतर स्तर का सरकारों के बीच सत्ता के ऐसे बंटवारों को ऊर्ध्वाधर वितरण कहा जाता है। और हम जो है ना अगले अध्याय में इसकी विस्तार से चर्चा करेंगे। तीसरी बात क्या करते हैं, तीसरी बात हम ये करते हैं कि सत्ता का बंटवारा जो होता है ना, विभिन्न साम जो है सामाजिक समूहों, मसलन भाषाई और धार्मिक समूहों के बीच हो सकता है।
तो देखिए, बेल्जियम में तो हमने सामुदायिक सरकार की इस व्यवस्था का एक अच्छा उदाहरण देखा है, लेकिन कुछ देशों के संविधान और कानून में इस बात का प्रावधान है कि सामाजिक रूप से कमज़ोर समुदाय और महिलाओं को विधायिका और प्रशासन में हिस्सेदारी दी जाए। तो पिछले साल हमने अपने देश में प्रचलित आरक्षित चुनाव क्षेत्र वाली ऐसी व्यवस्था के बारे में पढ़ा था। तो इस तरह ना व्यवस्था से जो है विधायिका और प्रशासन में अलग अलग सामाजिक समूहों को हिस्सेदारी देने के लिए की जाती है। क्यों? क्योंकि लोग जो है खुद को शासन से अलग ना समझने लगे। अब आप मान लीजिए कि सरकार ही, सरकार के कुछ लोग मिलके, अब हमारा देश तो अरबों में है, हमारे देश में अरबों की जनसंख्या है, और उन अरबों जनसंख्या को इंक्लूड ना करते हुए सरकार जो है उससे दो चार लोग मिल के सरकार बना दे तो क्या होगा? लोगों की भागीदारी नहीं होगी, और लोगों की भागीदारी नहीं होगी तो आप क्या उस उस देश को लोकतंत्र कह पाएँगे? नहीं कह पाएँगे। तो अल्पसंख्यक समुदायों को भी इसी तरीके से सत्ता में उचित हिस्सेदारी दी जा सकती है। सामाजिक विविधताओं को शासन में भागीदारी देने के अलग अलग तरीकों पर हम जो है इकाई दो में यानी कि अगले अध्याय में चर्चा करेंगे। अगली बात क्या कही गई है? अगली बात ये कही गई है कि ये जो सत्ता है ना, इसके बंटवारे का एक रूप हम विभिन्न प्रकार के दबाव समूहों और आंदोलन द्वारा शासन को प्रभावित और नियंत्रित करने के तरीकों में भी जो है लक्ष्य कर सकते हैं। देखिए, क्या होता है ना कि लोकतंत्र में लोगों के सामने सत्ता की दावेदारी के बीच चुनाव का विकल्प जरूर रहना चाहिए। अब देखिए, हम ही जो है वोट डालने जाते हैं तो हमारे पास हमारे पास कितने विकल्प होते हैं? हम चाहे कांग्रेस को वोट दें, चाहे बीजेपी को, है ना, चाहे आम आदमी पार्टी को, तो बहुत सारे विकल्प होते हैं। अगर एक ही विकल्प रहेगा तो क्या होगा? क्या वो लोकतांत्रिक व्यवस्था होगी? नहीं होगी। भाई ना चाहते हुए भी हमें हमें उसी पार्टी को चुनना है, लेकिन हमारे पास विकल्प मौजूद रहते हैं। तो समकालीन जो अभी का लोकतांत्रिक व्यवस्था है ना, यह विकल्प विभिन्न पार्टियों के रूप में उपलब्ध हो गए होता है, जैसा कि मैंने बताया आपको। तो ये जो पार्टियाँ होती है ना, सत्ता के लिए आपस में प्रतिस्पर्धा करती है, यानी कि इनके मध्य प्रतियोगिता होती है। तो पार्टियों की ये आपसी प्रतिद्वंदिता इस बात को सुनिश्चित कर देती है कि सत्ता जो है एक व्यक्ति और समूह के हाथ में न रहे। अब देखिए, अब बात ये करेंगे कि प्रतिस्पर्धा कैसे होती है। ये जो विभिन्न पार्टियों के लोग होते हैं ना, ये गांव-गांव शहर-शहर जाके अपना प्रचार प्रसार करते हैं और ये जनता से कहते हैं कि अगर आप हमें वोट देंगे तो हम आपके लिए ये पॉलिसीज़ लाएंगे, हम हम जो है बहुत सारी विभिन्न पॉलिसीज़ लाएंगे, रोज़गार में सुधार करेंगे, किसानों के लिए ये ये पॉलिसीज़ लाएंगे, है ना। दूसरी पार्टी भी जाके वही करती है, फिर क्या करती है, जनता विचार करती है और फिर अपना मत देती है। तो यही जो है ये प्रतिद्वंदिता जो है इस बात को सुनिश्चित करती है कि सत्ता जो है एक व्यक्ति या फिर समूह के हाथ में न रहे। तो देखिए, एक बड़ी समयावधि पर गौर करें तो हम ये पाएंगे कि सत्ता जो है यानी कि गवर्नमेंट जो है बारी बारी से अलग विचारधारा और सामाजिक समूहों वाली पार्टियों के हाथ में आती जाती रहती है। अब आप ये देखे होंगे, जब से देश आज़ाद हुआ है तो क्या हुआ है? क्या हमेशा कांग्रेस की ही सरकार बनी है? नहीं बनी है। बीजेपी की भी सरकार बनी है। अभी आप देखिए दिल्ली में आम आदमी पार्टी जो है बहुत अच्छा काम कर रही है। तो पार्टी जो सत्ता होती है ना, वो एक ही पार्टी में नहीं होती, अलग अलग हाथों में जाती रहती है। हम सभी लोगों की पॉलिसीज़ देखते रहते हैं। तो कई बार होता है ना कि सत्ता की ये जो भागीदारी होती है ना, एकदम प्रत्यक्ष दिखती है। क्यों? क्योंकि दो या अधिक पार्टियाँ मिलकर चुनाव लड़ती हैं, सरकार का गठन करती हैं। तो देखिए, लोकतंत्र में हम व्यापारी, उद्योगपति, किसान और औद्योगिक मजदूर जैसे कई संगठित हित समूहों को भी सक्रिय देखते हैं। तो सरकार की विभिन्न समितियों में सीधी भागीदारी करके या फिर नीतियों पर अपने सदस्य वर्ग के लाभ के लिए दबाव बनाकर ये समूह भी सत्ता में भागीदारी करते हैं। अब हम अगले अध्यायों में देखेंगे कि राजनीतिक दल जो होते हैं ना, दबाव समूह और सामाजिक आंदोलन की कार्यप्रणाली पर गौर करते हुए देखेंगे। अब आइए इस चैप्टर के क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, आधुनिक लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं में सत्ता की साझेदारी के अलग अलग तरीके क्या हैं और इनमें प्रत्येक का एक उदाहरण भी दे। तो देखिए, इनके विभिन्न तरीके हैं। सबसे पहला है, ध्यान देते रहिएगा, शासन के विभिन्न अंगों के बीच बंटवारा। ये बहुत ज़रूरी है। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि विधायिका हो गई, कार्यपालिका हो गई और न्यायपालिका, इनके बीच सत्ता का बंटवारा रहता है। सरकार के विभिन्न अंग एक ही स्तर पर रहकर अपनी अपनी शक्ति का प्रयोग करते हैं और इनमें से कोई भी एक अगर सत्ता का जो है असीमित प्रयोग करता है ना, तो हर अंग जो है दूसरे पर अंकुश कर देता है। अंकुश लगाने का मतलब कि अगर सरकार जो है गलत डिसीजन या फिर कुछ उसमें संशोधन करना होता है तो न्यायपालिका उस पर अंकुश लगा सकती है। दूसरी चीज़, सरकार जो है सरकार के विभिन्न स्तरों का बंटवारा। अब स्तरों का बंटवारा कैसे? कि देखिए, केंद्र सरकार संघ को संघ सरकार कहते हैं, फिर प्रांत सरकार को प्रांतीय सरकार से कहते हैं। तो केंद्र सरकार का बंटवारा अलग है, राज्य सरकार की शक्तियों का बंटवारा अलग है। यानी कि सरकारों के बीच शक्तियों के लेके ताकि कोई तनाव की स्थिति ना पैदा हो, इसीलिए केंद्र और राज्य के मध्य शक्तियों का बंटवारा किया गया है। तीसरी चीज़, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता का बंटवारा। अब सामाजिक समूहों के बीच कैसे बंटवारा? अब देखिए, सामाजिक रूप से जो कमजोर कमजोर समुदाय है ना, और महिलाओं को विधायिका और प्रशासन में हिस्सेदारी दी जाए। क्यों? क्योंकि ताकि जो है लोग स्वयं को शासन से अलग ना समझे और अल्पसंख्यक समूहों को भी इसी तरीके से सत्ता की उचित हिस्सेदारी दी जाती है।
आपने बेल्जियम का उदाहरण देखा ही है। चौथी चीज़, राजनीतिक दलों व दबाव समूहों द्वारा सत्ता का बंटवारा। अब देखिए, लोकतांत्रिक व्यवस्था में सत्ता तो बारी बारी से अलग अलग विचारधारा और सामाजिक समूह वाली पार्टियों के हाथ में आती जाती रहती है। एक ही एक ही पार्टी के तो सत्ता हमेशा नहीं बनी रहती ना। तो लोकतंत्र में हम व्यापारी हो गया, उद्योगपति, किसान, औद्योगिक मजदूर जैसे कई संगठित हित के समूह को भी सक्रिय देखते हैं। तो ये रहा इसका आंसर। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि भारत के संदर्भ में सत्ता की हिस्सेदारी का एक उदाहरण देते हुए इसका युक्तपरक और एक नैतिक कारण बताइए। तो देखिए, भारत की सत्ता का बंटवारा जो है ना, विभिन्न स्तरों के बीच हुआ है, जैसे केंद्र, राज्य और स्थानीय सरकार। तो देखिए, इसका युक्तिपरक कारण ये है कि भारत एक घनी आबादी वाला देश है। आप सभी को पता है कि चीन के बाद दूसरा सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश कौन है? हमारा भारत है। तो पूरे देश के लिए एक ही सरकार द्वारा जो है कानून बनाना, शांति और व्यवस्था बनाना संभव नहीं है। क्या संभव है? आप मुझे बताओ, संभव है क्या? नहीं संभव है। और इसीलिए जो है सरकार को विभिन्न स्तरों में बांट दिया जाता है और उनके बीच कार्यों का बंटवारा कर दिया जाता है और संविधान में लिखित रूप से कर दिया गया है यही चीज़, जिससे सरकारें बिना झगड़े के देश में लोगों के हितों का ध्यान रखकर शासन करे। अब इसका नैतिक कारण क्या है ये भी सुन लीजिए। देखिए, लोकतंत्र के जो देश होते हैं ना, उनका सत्ता का बंटवारा जरूरी है। यदि एक ही प्रकार की सरकार होगी तो वो निरंकुश हो जाएगी, वो अपने फैसले थोपती रहेगी। लेकिन क्या है कि यहाँ पे सत्ता जो है वो बदलती रहती है, अलग-अलग पार्टियों के हाथों में जाती रहती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की भागीदारी शासन में नहीं हो पाएगी। और अगर सत्ता का बंटवारा नहीं होगा तो, तो लोकतंत्र के लिए ज़रूरी है। और इसीलिए भारत में विभिन्न स्तरों पर सरकारों का वर्गीकरण कर दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, इस अध्याय को पढ़ने के बाद तीन छात्रों ने अलग-अलग निष्कर्ष निकाले, आप इनमें से किससे सहमत हो और क्यों? अपना जवाब पचास शब्दों में दीजिए। अब देखिए, थम्मन, जिन समाजों में क्षेत्रीय, भाषाई और जातीय आधार पर विभाजन हो, सिर्फ वही सत्ता की साझेदारी जरूरी है। मथाई क्या कहते हैं ये भी सुन लीजिए। सत्ता की साझेदारी सिर्फ ऐसे बड़े देशों के लिए उपयुक्त है जहां क्षेत्रीय विभाजन मौजूद हो। औसिफ क्या कहते हैं ये भी देख लीजिए। हर समाज में सत्ता की साझेदारी जरूरत होती है, भले ही वह छोटा हो या उनमें सामाजिक विभाजन न हो। तो देखिए, हम जो है औसिफ की बातों से बिल्कुल सहमत हैं। देखिए, इसका निष्कर्ष भी सही निकलता है। हर समाज की सत्ता जो है साझेदारी की जरूरत होती है, भले वो छोटा हो या फिर सामाजिक विभाजन ना हो वहाँ। क्यों? क्योंकि सत्ता का बंटवारा तो लोकतांत्रिक व्यवस्थाओं के लिए ठीक है ना। तो सत्ता की साझेदारी तो लोकतंत्र की आत्मा है, मैंने आपको बताया है। और लोकतंत्र का मतलब क्या है? लोगों का शासन, यानी कि लोग ही जब शामिल नहीं रहेंगे तो क्या मतलब रहेगा लोकतंत्र का? तो लोग ही तो इसी ढर्रे में रहे। तो वैध सरकार वही होगी जो अपनी भागीदारी, यानी कि अपनी भागीदारी के माध्यम से समूह में शासन को चुने और शासन व्यवस्था में जुड़े।
अगला क्वेश्चन है, बेल्जियम में ब्रूसेल के निकट स्थित शहर मर्चटेम के मेयर ने अपने यहाँ के स्कूलों में फ्रेंच बोलने पर लगी रोक को सही बताया। उन्होंने कहा कि इससे डच भाषा न बोलने वाले लोगों को इस फ्लेमिश शहर के लोगों से जुड़ने में मदद मिलेगी। क्या आपको लगता है कि यह फैसला बेल्जियम की सत्ता की साझेदारी व्यवस्था की मूल भावना से मेल खाता है? तो अपना जवाब दीजिए। देखिए, स्कूलों में फ्रेंच बोलने पर लगी रोक को सही बताना बेल्जियम की सच, जो है सत्ता की साझेदारी की व्यवस्था की मूल भावना के खिलाफ है। कैसे? कि बेल्जियम में जो व्यवस्था अपनाई गई है ना, उनमें सभी भाषाओं के लोगों को समान अधिकार दिए गए हैं और इसलिए स्कूलों में फ्रेंच लग, फ्रेंच बोलने पर रोक लगाना सही नहीं है। क्यों? क्योंकि ऐसा करने से फ्रेंच भाषी लोगों की भावनाओं का हनन होगा। अगला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए उद्धरण को गौर से पढ़िए और इसमें सत्ता की साझेदारी को जो युक्तिपरक कारण है उसमें किसी एक का चुनाव करें। तो देखिए, महात्मा गांधी का कथन देखते हैं। महात्मा गांधी के सपनों को साकार करने, अपने संविधान निर्माताओं की उम्मीदों को पूरा करने के लिए हमें पंचायतों को अधिकार देने की ज़रूरत है। तो पंचायती राज ही वास्तविक लोकतंत्र का स्थापना करता है और यह सत्ता उन लोगों के हाथों में सौंपता है जिनके हाथों में इसे होना चाहिए। भ्रष्टाचार कम करने और प्रशासनिक कुशलता को बढ़ाने के लिए एक उपाय जो है वो पंचायतों को अधिकार देना भी है। जब विकास की योजनाओं को बनाने और लागू करने में लोगों की भागीदारी होगी तो इन योजनाओं पर उनका नियंत्रण बढ़ेगा और इससे भ्रष्ट बिचौलियों को खत्म किया जा सकेगा और इस प्रकार पंचायती राज लोकतंत्र की नींव को मजबूत करेगा। तो देखिए, ये जो पूरा वाक्य है ना, इसमें ये बताया गया है कि पंचायत के स्तर पर सत्ता को बंटवारा करना जरूरी है। क्यों? क्योंकि इससे भ्रष्टाचार कम होगा और प्रशासनिक कुशलता बढ़ेगी। पंचायतों के अधीन जब आम लोग स्वयं अपने विकास की योजनाएँ बनाएँगे ना और उसे लागू करेंगे तो भ्रष्ट बिचौलियों को समाप्त किया जा सकेगा, जो बीच के इमीडिएटर होते हैं। तो जब स्थानीय लोग स्वयं योजनाएँ बनाएँगे तो उनकी समस्याओं का समाधान भी शीघ्र होगा। क्यों? क्योंकि इससे जो है किसी स्थान विशेष की समस्याएँ वहाँ पर लोग भांति-भांति समझते हैं और जब लोग ही योजनाएँ बनाएँगे तो उसका समाधान तो जाहिर सी बात है शीघ्र ही होगा। तो विकास करने के लिए ये जरूरी है कि पंचायतों को अधिकार सौंपे और जिससे लोकतंत्र की नींव मजबूत बने। अगला क्वेश्चन है, सत्ता के बंटवारे के पक्ष और विपक्ष में कई तर्क दिए गए हैं और इन तर्कों को देख के बताना है कि कौन सा सही है। सत्ता की साझेदारी, तो इनमें से आपको कौन सा सही, कौन कौन सा सही लग रहा है ये बताइए। पहला है, विभिन्न समुदायों के बीच टकराव को कम करती है, सही है क्या?
बिल्कुल सही है। दूसरा है पक्षपात का अंदेशा कम करती है, ये भी सही है। तीसरा है निर्णय लेने की प्रक्रिया को अटका देती है, ये तो भाई गलत है, कहाँ अटकाती है? विविधताओं को अपने में समेट लेती है, ये भी बिल्कुल सही है। अस्थिरता और आपसी फूट को बढ़ाती है, ये बिल्कुल गलत है। सत्ता की साझेदारी ऐसा करती है क्या? नहीं करती। सत्ता में लोगों की भागीदारी बढ़ाती है, तो ये क्या सही है? बिल्कुल सही है। देश की एकता को कमज़ोर करती है, कमज़ोर कहाँ करती है? मजबूत करती है। तो कौन कौन सा सही हुआ? क, ख, घ और च। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? क, ख, घ और च, यानी कि ये वाला फर्स्ट वाला ऑप्शन सही होगा। ठीक है, आगे देखते हैं। बेल्जियम और श्रीलंका के में सत्ता की साझेदारी व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित बयानों पर विचार कीजिए। ठीक है, तो इसमें कौन सा सही होगा? देखिए, बेल्जियम में डच भाषी बहुसंख्यकों ने फ्रेंच भाषी अल्पसंख्यकों पर अपना प्रभुत्व जमाने का प्रयास किया, तो क्या ये सही है? नहीं। अगला है, सरकार की नीतियों ने सिंहली भाषा बहुसंख्यकों का प्रभुत्व बनाए रखने का प्रयास किया, सही है। अगला है, अपनी संस्कृति और भाषा को बचाना और शिक्षा तथा रोजगार में समानता के अवसर के लिए श्रीलंका के तमिल तमिलों ने सत्ता को संघीय ढांचे पर बांटने की मांग की, सही है, बिल्कुल मांग की थी। अगला है, बेल्जियम में एकात्मक सरकार की जगह संघीय शासन व्यवस्था लाकर मुल्क को भाषा के आधार पर टूटने से बचा लिया गया, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसका ऑप्शन सही होगा ख, ग और घ, यानी कि आखिरी वाला। देखिए, इसमें सही जोड़ी का मिलान करना है, तो सरकार के विभिन्न अंगों के बीच सत्ता का बंटवारा, यानी कि ए का खा होगा, अधिकारों का वितरण। दूसरा है विभिन्न स्तर की सरकारों के बीच अधिकारों का बंटवारा, इसका क्या होगा? संघीय सरकार। तीसरा है विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच जो है सत्ता की साझेदारी, तो इसका क्या होगा? सामुदायिक, है ना, सामाजिक साझेदारी। दो या अधिक दलों के बीच सत्ता की साझेदारी, तो ये जो है गठबंधन की सरकार, है ना। तो इसका ऑप्शन कौन सा होगा? तीसरा। अगला क्वेश्चन है, सत्ता की साझेदारी के बारे में दो बयान पर गौर करें और नीचे दिए गए कोड का आधार सही बताएं। ठीक है, तो दिया हुआ है सत्ता की साझेदारी लोकतंत्र के लिए लाभ लाभकर है, बिल्कुल सही है। इससे सामाजिक समूहों में टकराव का अंदेशा घटता है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो अ और ब दोनों सही है।
अच्छा, आप लोग एक करेक्शन कर लेना, यहाँ पे जो मैंने बताया था ना कि जो है श्री ये कौन सी सरकार एनीते और सेल्वी के माता पिता की इच्छा पूरी कर सकती है, तो ये कर सकती है बेल्जियम की सरकार। ठीक है, मैंने आपको श्रीलंका गलती से बता दिया है, ये होगा बेल्जियम की सरकार। तो देखिए बेल्जियम की सरकार इसलिए करेगी कि स्कूल में जो है फ्रेंच बोलने पर लगी रोक को सही बताना बेल्जियम की सत्ता की समझदारी और व्यवस्था की मूल भावनाओं के खिलाफ है। तो बेल्जियम में जो व्यवस्था अपनाई गई ना, उसमें जो है वो फ्रेंच बोलने के लिए जो है इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं। तो ये जो है फ्रेंच बोलने वाले लोगों पे होगा, यानी कि एनीते की बात मानी जाएगी। ठीक है, तो ये करेक्शन कर लीजिएगा आप लोग। तो चलिए यहीं समाप्त होता है ये वीडियो, और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना है, आपको पता ही है, और वीडियो को शेयर कर देना है। Thank you very much.